बच्चों good morning worksheet number fifteen date है बीस ग्यारह ट्वेंटी ट्वेंटी सब्जेक्ट है साइंस क्लास है एट्थ केमिकल प्रॉपर्टीज़ करेंगे नॉन मेटल्स की। पहले तो हम लोगों को ये पता होना चाहिए मेटल्स और नॉन मेटल्स में क्या डिफरेंस है। ये हम प्रीवियस वीडियोस में कर चुके हैं डिस्कस कि मेटल्स को हिंदी में धातु कहा जाता है और उन वो सोनोरस होती हैं, वो डक्टाइल होती हैं मेलेबल होती हैं। उनकी केमिकल प्रॉपर्टीज़ भी हमने पढ़ी कि वो कैसे रिएक्शन करती हैं वाटर के साथ और मेटल्स और एसिड्स के साथ और बेसिस के साथ, ये सब चीज़ें हम लोगों ने पिछली वीडियोस में डिस्कस कर ली हैं। तो आज हम करेंगे chemical properties of non metals. Non metals को हिंदी में अधातु कहते हैं और इनमें जो इनकी केमिकल प्रॉपर्टीज़ हैं वो हम स्टार्ट करेंगे रिएक्शन विद ऑक्सीजन से। नॉन मेटल्स जो हैं they react with oxygen and produces the non metal oxide. Obviously जब मेटल को ऑक्सीजन के साथ मिलाया जाता है तो मेटल ऑक्साइड बनता है, तो जब नॉन मेटल को ऑक्साइड के साथ ऑक्सीजन के साथ मिलाएंगे तो नॉन मेटल ऑक्साइड बनेगा। When sulphur is burnt in presence of oxygen, आपको मालूम है सल्फर को जब ऑक्सीजन में बर्न किया जाता है तो सल्फर डाइऑक्साइड बनता है और इसी सल्फर डाइऑक्साइड को जब वाटर के साथ मिलाया जाता है तो सल्फ्यूरस एसिड भी बनता है। इसी सल्फ्यूरस एसिड को हम एसिड रेन भी कहते हैं। आपको पता है कि हवा में, वायुमंडल में क्या होता है, सल्फर डाइऑक्साइड, नाइट्रन, एन ओ टू, इस तरह की जो गैसेस हैं वो होती हैं। जब ये वाटर के साथ रिएक्ट करती हैं तो ये पानी एसिड रेन के रूप में नीचे धरती पर आती हैं, जो कि क्रॉप्स के लिए बहुत ज़्यादा हार्मफुल होती हैं, इवन हमारे लिए भी होती हैं, राइट। इसी तरह कार्बन और ऑक्सीजन जो मिलकर कार्बन डाइऑक्साइड बनाते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड जब वाटर के साथ रिएक्ट करती है तो कार्बोनिक एसिड बनाती हैं। ये सारे के सारे जो हैं ये सब एसिड रेन्स के एग्जाम्पल हैं। और ये जो एसिड रेन होती है ये आपको मैंने बताया ना कि बिल्डिंग्स को भी ख़राब कर देती है और प्लांट्स और एनिमल्स के लिए तो ख़राब है ही, ठीक है। अच्छा, अब है कि nature of non metal oxides. With the help of an activity, let's find out whether the nature of the of the oxide of the non-metal is acidic या बेसिक। देखिए, हमने जब मेटल ऑक्साइड्स करे थे तो हमने ये देखा था कि वो बेसिक इन नेचर होते हैं। कैसे करा था हम लोगों ने, अगर आपको याद हो तो हमने मैग्नीशियम रिबन को लिया था और उसको ऑक्सीजन की प्रेजेंस में जलाया था और जो उसकी ऐश निकली थी उसका हमने लिटमस टेस्ट किया था। लिटमस टेस्ट जब हमने करा तो वो रेड से ब्लू हो गया था, जिसने ये शो करा कि जो मेटल ऑक्साइड्स होते हैं वो बेसिक इन नेचर होते हैं। जो मेटल ऑक्साइड्स होते हैं मतलब धातु के जो ऑक्साइड्स होते हैं, they are basic in nature, वो मतलब क्षारीय प्रवृत्ति के होते हैं। ये हमने पढ़ा था, राइट। तो अब हम ये देखेंगे कि ये जो नॉन मेटल ऑक्साइड्स हैं ये एसिडिक हैं या बेसिक हैं। इसके लिए हमें क्या ज़रूरत है, कार्बन, जैसे कोयला हम ले लेते हैं, red and blue litmus paper indicator ले लेते हैं, एक ग्लास जार ले लेते हैं। ये हम घर पे भी कर सकते हैं अगर हमारे पास लिटमस पेपर हो तो। तो हम क्या करेंगे, burn a small piece of coal, कोयले का एक छोटा सा पीस लेंगे और जला लेंगे उसको। After two to three minutes place glass jar in inverted position on it, और एक ग्लास जार लेके उसको उल्टा टांग, मतलब उल्टा, जैसे ये कोल का पीस है और एक ग्लास जार लेके हम उसको उल्टा ऐसे इसके ऊपर लगा देंगे, राइट। अच्छा, to collect the gas involving in the reaction, अब हम कलेक्ट करेंगे उसको, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे इन्होंने सेटअप दिया हुआ है, और कलेक्ट करने की कोशिश करेंगे जो गैस इवॉल्व हो रही है, and some amount of water in this jar and close it with its lid, ठीक है, और उसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और उसको उसका ढक्कन लगा देंगे। Shake the jar in order to mix और dissolve the gas collected in it with the water. अच्छा, ये जो है ऑब्वियसली गैस जो है वो पानी के अंदर मिल जाएगी, ठीक है। अब इसका मिक्सचर को हम टेस्ट करेंगे, पहले ब्लू लिटमस से टेस्ट करेंगे, फिर रेड लिटमस से टेस्ट करेंगे। हम क्या देखते हैं कि mixture of water and gas in the jar turns blue litmus to red. यहाँ पे ब्लू लिटमस क्या हो जाता है, रेड हो जाता है, और जब ब्लू लिटमस रेड होता है तो इसका मतलब ये किस नेचर का है, एसिडिक, अम्लीय प्रवृत्ति का है, राइट। तो हम लोगों ने आज क्या कंक्लूजन निकाला कि जो मेटल ऑक्साइड्स होते हैं, जो मेटल ऑक्साइड्स होते हैं और जो नॉन मेटल ऑक्साइड्स होते हैं, नॉन मेटल ऑक्साइड्स होते हैं उनमें फ़र्क होता है। Metal oxides basic in nature होते हैं और non metal oxides acidic in nature होते हैं। This is very important regarding examination point of view, तो इसलिए प्लीज़ इसको ध्यान से समझिएगा। अच्छा, अब है reaction with water. Generally non metals do not react with water, non metals generally react नहीं करते हैं। Some non metals are very reactive in the air, so such non metals are stored in water. कुछ नॉन मेटल्स इतने रिएक्टिव होते हैं, जैसे फॉस्फोरस होता है, वो इतना रिएक्टिव नॉन मेटल है कि अगर हल्की सी भी हवा में उसको एक्सपोज कर दिया जाए तो वो फायर कैच कर लेता है। इसलिए उसको प्रिवेंट करने के लिए कॉन्टैक्ट का, फॉस्फोरस का एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन से, उसको हम लोग वाटर के अंदर स्टोर करते हैं, जिससे कि वो जो है रिएक्शन ना कर दे, ठीक है। तो अब आता है रिएक्शन विद एसिड्स। जनरली जो नॉन मेटल्स होते हैं, जनरली जो नॉन मेटल्स होते हैं वो they do not react with acids, ठीक है। और जो reactions of the non metals with bases are complex, और जो नॉन मेटल्स के रिएक्शन होते हैं बेसिस के साथ वो काफ़ी कॉम्प्लेक्स होते हैं। मेन जो काफ़ी कॉमन नॉन मेटल्स हैं वो है sulphur, coal, carbon, oxygen, nitrogen, iodine etcetera. ये सारे के सारे जो हैं वो काफ़ी नॉन मेटल्स के नाम हैं, ये आप थोड़ा सा देख लीजिएगा, याद कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर वन है, name any four commonly found non metals. Commonly found non metals कौन से हैं? ये दिए हुए हैं उन्होंने, सल्फर हो गया, कोल हो गया, ऑक्सीजन हो गया, नाइट्रोजन हो गया, आयोडीन हो गया।
फिर है why phosphorus non metal is kept in water, it is kept in water because it is very reactive, ठीक है। फिर है what is the nature of oxides of non metals. Non metals के जो ऑक्साइड्स होते हैं वो एसिडिक इन नेचर होते हैं, जैसे मैंने बताया। फिर चौथा है कि हमें ट्रू एंड फॉल्स लिखना है। Non metals react vigorously with acids, क्या जो नॉन मेटल्स होते हैं वो, अ, एसिड्स के साथ विगरसली यूज़ कर, अ, रिएक्ट करते हैं? नो, तो इसका आंसर आएगा नो। फिर है reaction of non metals with bases are complex, yes true आएगा कि जो नॉन मेटल्स के रिएक्शंस होते हैं बेसिस के साथ वो काफ़ी कॉम्प्लेक्स होते हैं, ठीक है। तो ये आज के क्वेश्चन आंसर्स थे और आज की वर्कशीट थी। Any query any questions you are always welcome. और कमेंट बॉक्स में जाकर आप अपने कमेंट्स भी दे सकते हैं, कोई क्वेश्चन हो तो वो भी पूछ सकते हैं, ठीक है। Stay home, stay safe and please do not forget to like, share and subscribe if you really understand this worksheet we have discussed. And subscribe button ज़रूर दबाइएगा ताकि आपको आगे आने वाली नोटिफिकेशंस का पता चल सके। Bye bye.